बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम and welcome to Technical Naseebulhaq YouTube channel. बात करेंगे सतोशी ऐप के एक नए एयर ड्रॉप pell network के बारे में कि किस तरीके से आपने इस एयर ड्रॉप को ज्वाइन करना है, कौन सा वॉलेट Address यहाँ पर आपने लगाना है और किस तरीके से आप यहाँ पर क्वेस्ट कंप्लीट कर सकते हैं। कंप्लीट डिटेल इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा, तो इसलिए आपने इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है। ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं, इसलिए आप इस वीडियो को एंड तक देख लीजिए ताकि ये सारे स्टेप यहां पर आप कंप्लीट कर सके। ये सारे के सारे स्टेप यहां पर कंप्लीट करना कंपलसरी है। अब मुझे इस बात का बखूबी इल्म है कि ओ एक्स एयर ड्रॉप ने हमें कुछ खास प्रॉफिट नहीं दिया, इसलिए आप लोगों का दिल नहीं चाह रहा कि सतोशी ऐप के मजीद एयर ड्रॉप में आप पार्टिसिपेट करें। लेकिन एक बात यहां पर मैं क्लियर कर देना चाहता हूं, मैंने पहले भी आपको बताया है कि Satoshi app airdrop का हब है और यहां पर आपको मुख्तलिफ नेटवर्क के एयर ड्रॉप देखने को मिलेंगे। तो उसका मतलब ये नहीं हुआ कि हमें ओ एक्स ने अगर प्रॉफिट नहीं दिया है तो बाकी एयर ड्रॉप ही हमें प्रॉफिट नहीं देगी। मुख्तलिफ नेटवर्क से उस नेटवर्क के हिसाब से यहाँ पर आपको प्रॉफिट मिलता है। कुछ नेटवर्क्स आपको ज्यादा प्रॉफिट देंगे और कुछ नेटवर्क्स आपको ओ एक्स की तरह कम प्रॉफिट देंगे। तो इसलिए मैं आपको कहता हूं कि यहाँ पर ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है, जस्ट आपको प्रोजेक्ट ज्वाइन करना होता है और उसके बाद 24 घंटों में क्लिक करना होता है। तो मैं आप सबको स्टिल कह रहा हूं कि आपने सतोशी ऐप को मिस नहीं करना। तो अब हम चलते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ कि किस तरीके से आपने pell airdrop को ज्वाइन करना है और किस तरीके से आपने यहाँ पर अपना वॉलेट Address लेकर आपने क्वेस्ट कंप्लीट करना है। सारे के सारे स्टेप्स वंस अगेन मैं आपको कह रहा हूँ कि लाजमी है, तो इसलिए आपने वीडियो को एंड तक देखना है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे यहाँ पर pell airdrop के बारे में। तो pell airdrop यहाँ पर जो है 45 डेज बाद शुरू होनी है, यानी 45 डेज अब यहाँ पर आपके पास टाइम है और इस 45 डेज में जल्द से जल्द आपने यहाँ पर जो है अपने आप को व्हाइट लिस्ट करना है। जब आप अपने आप को व्हाइट लिस्ट करेंगे तो उसके बाद आप इस एयर ड्रॉप में पार्टिसिपेट करेंगे। किस तरीके से आप व्हाइट लिस्ट कर सकते हैं, यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। गेट व्हाइट लिस्ट का आपको ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ पर 45 डेज और 14 घंटे बाकी है, जिसके बाद यहाँ पर माइनिंग स्टार्ट होगी। लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पर व्हाइट लिस्ट करना लाजमी है। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं, टोटल तीन सौ और तीन सौ बारह राउंड्स होंगे, जिसमें आपको 50 मिलियन टोकन जो है वो आपके बीच यानी कम्युनिटी के बीच डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे। अब यहाँ पर कुछ डिटेल मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ, फिर हम इस वीडियो में आगे बढ़ेंगे। तो सिंपली यहाँ से जो मैं अनाउंसमेंट के सेक्शन पे आता हूँ। तो अनाउंसमेंट के सेक्शन पे आने के बाद यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि 15 अक्टूबर से लेकर 30 नवंबर तक आप अपने आप को व्हाइट लिस्ट कर सकते हैं एयर ड्रॉप के लिए। और व्हाइट लिस्ट होने के बाद यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि 2 दिसंबर से लेकर 15 दिसंबर 2024 तक आप एयर ड्रॉप में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जो कि व्हाइट लिस्ट होने के बाद 13 से 14 डेज की माइनिंग होगी और उसके बाद आपको एयर ड्रॉप मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। ये स्टार्ट करते हैं कि किस तरीके से आप अपने आप को व्हाइट लिस्ट कर सकते हैं, किस तरीके से आप यहाँ पर ये क्वेस्ट कंप्लीट कर सकते हैं।
यहाँ पर आपको कुछ इंपॉर्टेंट लिंक्स की जरूरत पड़ेगी, वो सारे के सारे लिंक्स आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे और मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
सो प्यारे व्यूअर्स, मैं अपने मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पे आ चुका हूँ। मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पे आने के बाद सबसे पहला काम आपने ये करना है कि आपने अपने मेटामास्क की एप्लीकेशन को कुछ इस तरीके से लॉन्ग प्रेस कर लेना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपके सामने ये एक आई का बटन दिख रहा है, तो सिंपली आपने इस आई के बटन पे क्लिक करना है। आई के बटन पे क्लिक करने के बाद आपको सीधे रीडायरेक्ट कर देगा आपके मेटामास्क ऐप इन्फो के अंदर। मेटामास्क ऐप इन्फो के अंदर रीडायरेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको जो है ये ब्राउजर ऐप का एक ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली आपने इस पे क्लिक करना है। यहाँ पर अगर कोई और ब्राउजर सेलेक्ट है तो उसको आपने यहाँ से मेटामास्क कर लेना है। जैसा कि यहाँ पर आपको ये मेटामास्क का ऑप्शन दिख रहा है। मेटामास्क सेलेक्ट करने के बाद जस्ट आपने इसको यहाँ से बैक कर लेना है। बैक करने के बाद अब आपको फ़ायदा ये होगा कि आप मेटामास्क में किसी भी यूआरएल को सर्च करेंगे तो वो सीधा मेटामास्क पे रहेगा, वो किसी और ब्राउज़र में आपको नहीं लेकर जाएगा। अब आपने क्या करना है, सिंपल आपने अपने मेटामास्क को ओपन करना है। मेटामास्क को ओपन करने के बाद आपको एक लिंक सर्च करना पड़ेगा अपने मेटामास्क के अंदर। वो लिंक मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर आपको प्रोवाइड कर दूंगा। सिंपल आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर जाएंगे और वहां से उस लिंक को कॉपी करेंगे। तो उस लिंक को कॉपी करने के बाद जब आप उस लिंक को लेकर आएंगे और मेटामास्क में पेस्ट करेंगे, मेटामास्क में पेस्ट करने के बाद ये वाला लिंक मैं आपको वहां पर प्रोवाइड करूंगा। मेटामास्क में सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। जो सबसे आसान और सबसे सिंपल मेथड है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। इस लिंक को जब आप अपने मेटामास्क के इस ब्राउजर वाले सेक्शन में सर्च करेंगे जो यहाँ पर आपको मिलता है, तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। थोड़ा सा आपने नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद सबसे पहले आपको ज़रूरत पड़ेगी गैस फीस की, यानी इन तमाम क्वेस्ट को कंप्लीट करने के लिए आपको गैस फीस की ज़रूरत पड़ेगी। तो गैस फीस आप फ्री में किस तरीके से ले सकते हैं, उसका जो सबसे बेस्ट और रिकमेंडेड तरीका है वो यहाँ पर आपको क्वेस्ट वन के नीचे मिलता है, जो कि यहाँ पर है डिस्कॉर्ड के जरिए गैस फीस क्लेम करना। किस तरीके से आप डिस्कॉर्ड के जरिए गैस फीस क्लेम कर सकते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल आपके पास एक अदर डिस्कॉर्ड की एप्लीकेशन होनी चाहिए और उस पर आपका रजिस्टर्ड अकाउंट होना चाहिए। तो आपने क्या करना है, यहाँ से आपने सिंपल इस क्लेम के ऑप्शन पे क्लिक करना है, जो यहाँ पर आपको claim free gas fees via Discord नजर आ रहा है। तो जस्ट आपने इस क्लेम पे क्लिक करना है। क्लेम पे क्लिक करने के बाद आपको सीधा रीडायरेक्ट कर देगा डिस्कॉर्ड एप्लीकेशन के ऊपर। डिस्कॉर्ड एप्लीकेशन के ऊपर रीडायरेक्ट करने के बाद यहाँ से आपने एक्सेप्ट इनवाइट पे क्लिक करना है। एक्सेप्ट इनवाइट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि आपकी यहाँ पर इनविटेशन एक्सेप्ट हो चुकी है। तो यहाँ से आपने वेरिफिकेशन पे क्लिक करना है। वेरिफिकेशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ये वेरीफाई का बटन दिख रहा है। सिंपली आपने इस वेरीफाई के बटन पे क्लिक करना है। वेरीफाई के बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको यह कैप्चा दिया जा रहा है। इस कैप्चा को आपने यहाँ से सॉल्व करना है। अगर आपको ये कैप्चा समझ नहीं आ रहा तो सिंपली यहाँ से आप इसको रीलोड भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं इसको रीलोड कर रहा हूँ। रीलोड करने के बाद यहाँ पर आपके सामने दूसरा आता है। अगर वो भी आपको समझ नहीं आता तो फिर से आप यहाँ पर रीलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि यहाँ पर लिखा है टू एक्स वाई और आगे लिखा है यू एन. तो यहाँ पर सिंपल मैं इसको लिख लेता हूँ यहाँ पर इस सॉल्व के सेक्शन पे क्लिक करने के बाद। तो यहाँ पर लिखने के बाद सिंपल आपने यहाँ से इस सबमिट के बटन पे क्लिक करना है। सबमिट के बटन पे क्लिक करने के बाद दोबारा से आपने सबमिट के बटन पे क्लिक करना है। सबमिट के बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि कैप्चा जो है वो सक्सेसफुली वेरीफाई हो चुका है। अब आपने क्या करना है, यहाँ से आपने इस एरो पे क्लिक करके बैक कर लेना है। यहाँ से मैं बैक कर लेता हूँ। बैक करने के बाद थोड़ा सा नीचे आपने स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको सतोशी ऐप का एक ऑप्शन दिख रहा है। सिंपली आपने इस सतोशी ऐप के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सतोशी ऐप के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि आपको अपने यहाँ पर फ्री में जो गैस फीसेस आपको चाहिए वो आपने क्लेम करने हैं। तो तीन गैस फीसेस आपको चाहिए जिसको आप यहाँ से क्लेम कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपने क्या करना है, यहाँ पर आपको जो है ये स्लैश का बटन दिख रहा है, सिंपली आपने इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर ऑटोमेटिकली भी आ जाएगा B N B gas fees, या यहाँ पर आप लिख भी सकते हैं बी एन बी गैस। जब आप लिखेंगे तो आपके सामने ये आएगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपने इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि आपको कह रहे हैं कि यहाँ पर अपना Address एंटर कीजिए। तो बैक आपने आना है मेटामास्क के ऊपर। मेटामास्क के ऊपर आने के बाद यहाँ से आपने अपना वॉलेट Address कॉपी करना है। वॉलेट Address कॉपी करने के बाद बारी बारी आपने तीन गैस फीसेस जो है वो डिस्कॉर्ड से फ्री में क्लेम कर लेने हैं। मेटामास्क पे दोबारा आने के बाद यहाँ से आपने इस वॉलेट के सेक्शन पे क्लिक करना है। वॉलेट के सेक्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपने इस Address को कॉपी करना है। Address को यहाँ पर मैं आपके सामने कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद आपने वापस से डिस्कॉर्ड पे आना है और यहाँ पर आपने इस Address को पेस्ट करके सिंपली यहाँ से आपने सेंड पे क्लिक करना है। सेंड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि मैं ऑलरेडी बीएनबी का गैस फीस ले चुका हूँ। तो आपने कुछ इस तरीके से पहले बीएनबी का लेना है, फिर यहाँ से आपने सिंपल इस स्लैश को डालना है और यहाँ पर आपने कोर का लेना है। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कोर गैस फीस, यहाँ पर मेंटल गैस फीस। तो तीनों में आप एक Address बाइंड करेंगे। जैसे कि यहाँ पर कोर पे मैं क्लिक कर देता हूँ और इसी Address को यहाँ पे मैं दोबारा बाइंड कर लेता हूँ। यहाँ से सेंड पे क्लिक करता हूँ तो मुझे यहाँ पर कोर की गैस फीस गैस फीस भी रिसीव होगी। इसी तरीके से आपने मेंटल की गैस फीस भी रिसीव कर लेनी है। अच्छा, जब एक दफ़ा आप गैस फीसेस यहाँ पर रिसीव कर लेंगे, गैस फीस रिसीव करने के बाद सिंपली उस लिंक पे आपने दोबारा आना है। उस लिंक पे आने के बाद यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि जब आप गैस फीस रिसीव करेंगे तो फिर यहाँ पर आपका ये एक ही तरीके से जब आप रिसीव करेंगे तो फिर ये तीन टास्क आपको करने की ज़रूरत नहीं है। यानी यहाँ पर ये जो क्लेम फ्री मेंटल है, क्लेम फ्री बीएनबी चेन है और इसके अलावा यहाँ पर ये कोर चेन है, तो इसको आपको करने की ज़रूरत नहीं है। तो सिंपल यहाँ से आपने क्वेस्ट टू पे आना है, जो कि यहाँ पर आपको ये नज़र आ रहा है क्वेस्ट टू। क्वेस्ट टू पे आने के बाद यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं पेल फ्यूसेट, फेल फ्यूसेट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपने जो है सिंपल इस क्लेम के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लेम के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको रीडायरेक्ट कर देगा इस वाले वेबसाइट पर।
इस वाले वेबसाइट पर रिडायरेक्ट करने के बाद फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर आपका वॉलेट कनेक्ट होना चाहिए। वॉलेट यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं, कनेक्ट है, और यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि पहले आपने कोर टेस्टनेट को यहाँ पर चूज करना है, जो कि यहाँ पर आपको नजर आ रहा है। सिंपली यहाँ से मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर आपको ये तीनों नजर आ रहे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपने यहाँ पर कोर का करना है तो आपने यहाँ से कोर सेलेक्ट कर लेना है। कोर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि आपको पांच यहाँ पर कॉइन्स दिए जा रहे हैं या पेयर्स दिए जा रहे हैं, जिसके टेस्टनेट टोकन में आप यहाँ पर पार्टिसिपेट करके फ्री में फ्यूसेट ले सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपने क्या करना है, यहाँ पर आपको जो है डब्ल्यू बी टी सी का ऑप्शन दिख रहा है। सिंपली आपने इसके सामने यहाँ पर आपको ये जो है फ्यूसेट का ऑप्शन दिख रहा है, जस्ट आपने इस फ्यूसेट पे क्लिक करना है। फ्यूसेट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपने फ्यूसेट डब्ल्यू बी टी सी पे क्लिक करना है। फ्यूसेट डब्ल्यू बी टी सी पे जब आप क्लिक करेंगे थोड़ा सा आपने वेट कर लेना है। वेट करने के बाद आपको रीडायरेक्ट कर देगा आपके मेटामास्क पे, और यहाँ से आपने इस क्लेम के ऑप्शन कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करना है। कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपने वेट कर लेना है। थोड़ा सा वेट करने के बाद यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि all done transaction all done यहाँ पर हो चुका है। ट्रांजैक्शन ऑल डन होने के बाद आपने सिंपल इसको काट लेना है। इसी तरीके से जो बाकी तीन यहाँ पर आपको मिलते हैं नीचे, यानी यहाँ पर कोर बीटीसी, इसके अलावा यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं सौ बीटीसी और इसके अलावा एस टी बीटीसी। तो इसी तरीके से आपने इन तीनों को भी कर लेने जो यहाँ पर नीचे आपको मिल रहे हैं। जब इन चारों को आप कंप्लीट करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर ये बैलेंस शो करेगा कि आपने यहाँ पर इतने इतने टोकन्स जो है वो यहाँ पर क्लेम कर लिए। अब बारी आती है कि यहाँ पर कोर टेस्टनेट में पार्टिसिपेट करने के बाद आपने बी एन बी चैन के टेस्टनेट में पार्टिसिपेट करना है। सिंपली यहाँ से आपने B N B chain testnet पे क्लिक करना है। B N B chain testnet पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि आपको दो क्वेस्ट दिए जा रहे हैं यहाँ पर, तो दोनों को आपने कंप्लीट कर लेना है। किस तरीके से आपने कंप्लीट करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ से आपने स्कोर टेस्टनेट को जो है चेंज करना है यहाँ पर बी एन बी टेस्टनेट के अंदर। बी एन बी टेस्टनेट के अंदर चेंज करने के बाद जस्ट आपने यहाँ से स्विच नेटवर्क पे क्लिक करना है। स्विच नेटवर्क पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये चेंज होकर यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि अब ये कोर चेन से यहाँ पर चेंज होकर बी एन बी टेस्टनेट पे शिफ्ट हो चुका है। बी एन बी टेस्टनेट पे शिफ्ट होने के बाद अब आपने इन दो क्वेस्ट को यहाँ पर कंप्लीट करना है। किस तरीके से कंप्लीट करना है, अगर आपका यहाँ पर ये शो नहीं कर रहा यहाँ पर ये चेंज, तो जैसे आप यहाँ पर अपना फर्स्ट फ्यूसेट क्लेम करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपके वॉलेट में ये ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पर ये पहले वाला मैं ऑलरेडी कंप्लीट कर चुका हूँ, दूसरे वाले को किस तरीके से आपने कंप्लीट करना है, सिंपल आपने इस फ्यूसेट पे क्लिक करना है। फ्यूसेट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपने दोबारा फ्यूसेट पे क्लिक करना है। फ्यूसेट पे क्लिक करने के बाद सेम प्रोसेस जो पहले आपने कोर जिस तरीके से क्लेम किया है उसी तरीके से आपने यहाँ पर जो इसको क्लेम कर लेना है। तो यहाँ पर आपको ये कंफर्म का बटन दिख रहा है, सिंपली आपने इस कंफर्म पे क्लिक करना है। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। वेटिंग फॉर कंफर्मेशन, आपने कंफर्मेशन का वेट करना है। जैसे आपके सामने यहाँ पर ऑल डन का ऑप्शन आता है तो आपने इसको बैक कर लेना है। सो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि ये ऑल डन का ऑप्शन आ चुका है। सिंपली मैं इसको कट कर लेता हूँ। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि दोनों में हमने बैलेंस रिसीव कर लिया है। अब इसी तरीके से आपने यहाँ पर इस तीसरे और लास्ट वाले पे क्लिक करना है जो यहाँ पर मेंटल टेस्टनेट का आपको मिलता है। मेंटल टेस्टनेट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि यहाँ पर भी आपको दो फ्यूसेट देखने को मिलते हैं। तो फर्स्ट आपने इस पहले वाले पे क्लिक करना है। पहले वाले पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ये स्विच नेटवर्क का ऑप्शन भी मिलता है। सिंपली यहाँ से भी आप इसको स्विच कर सकते हैं। स्विच करने के बाद यहाँ से आपने कंफर्म पे क्लिक करना है। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपने स्विच नेटवर्क कर लेना है। स्विच नेटवर्क करने के बाद यहाँ पर आपने थोड़ा सा फिर वेट कर लेना है। वेट करने के बाद जैसे ही इसको कंफर्म करेगा, जैसे आपने पहले दोनों फ्यूसेट यहाँ पर क्लेम किए हैं सेम उसी तरीके से यहाँ पर आप इसको भी क्लेम कर सकते हैं। या फिर डायरेक्ट यहाँ से आप मेंटल टेस्टनेट को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से इस फ्यूसेट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से फ्री फ्यूसेट MBTC पे आप क्लिक करेंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे, आपको मेटामास्क में कंफर्मेशन जो है कॉल आएगा। सिंपल आपने उसको यहाँ से कुछ इस तरीके से कंफर्म कर लेना है। कंफर्म करने के बाद थोड़ा सा आपने वेट करना है, तो यहाँ पर भी आपका जो ट्रांजैक्शन है वो हो जाएगा, फ्री फ्यूसेट आपको मिल जाएगा और आपका ये टास्क भी कंप्लीट हो जाएगा। तो दो टास्क यहाँ पर आपको मेंटल जो है नेटवर्क पे दिए जा रहे हैं, इसको आपने यहाँ पर कंप्लीट करना है। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं, ये भी यहाँ पर डन हो चुका है। तो जैसे यहाँ पर आप मेंटल के दोनों के दोनों फ्यूसेट कंप्लीट करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरीके से आपका बैलेंस शो करेगा। तो इससे आपका तमाम जो फ्यूसेट है वो क्लेम हो चुके हैं। फ्यूसेट क्लेम होने के बाद अब आपने बैंक उस लिंक पे जाना है जो आपने सबसे पहले यहाँ पर सर्च किया था। तो सिंपल यहाँ से मैं स्टेप के सेक्शन पे क्लिक कर देता हूँ। टैब के सेक्शन पे क्लिक करने के बाद मैं उस लिंक पे आता हूँ जो सबसे पहले यहाँ पर आपने सर्च किया था। जस्ट आपने इस पे दोबारा आना है। दोबारा आने के बाद आपने नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर ये हमारे जो दो स्टेप्स है यानी दो क्वेस्ट जो है ये कंप्लीट हो चुके हैं। अब तीसरा क्वेस्ट है यहाँ पर रीस्टैकिंग का। तो सिंपल यहाँ पर आपको ये रीस्टैक का ऑप्शन दिख रहा है। जस्ट आपने इस रीस्टैक के ऑप्शन पे क्लिक करना है। रीस्टैक के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपने एक बात को अपने जहन में रख लेना है कि पहले आपने जो है फ्यूसेट क्लेम करने, फिर आपने रीस्टैक पे जाना है। रीस्टैक पे जाने के बाद सेम उसी तरीके का प्रोसेस होगा कि यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जो है वो अपना टेस्टनेट चूज करना है और उसके बाद आपने इसको रीस्टैक करना है। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये जो, जो भी यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा पहले आपने उसको करना है। यहाँ से जो मेंटल का मुझे दिख रहा है तो जस्ट आपने इस मेंटल पे क्लिक करना है। मेंटल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ये दो दो जो टोकन वहां से आपने क्लेम किया वो दोनों यहाँ पर आपको नजर आ रहे हैं, पहला और यहाँ पर दूसरा। तीसरा आपने क्लेम नहीं किया तो तीसरे पे आपने नहीं जाना है। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास है MBTC। सिंपली आपने इसको रीस्टेक पे क्लिक करना है। रीस्टेक पे क्लिक करने के बाद आपने यहाँ से मैक्सिमम कर लेना है। मैक्सिमम करने के बाद आपने अप्रूव पे क्लिक करना है। अप्रूव पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपने यहाँ पर वेट कर लें, जैसे कि यहाँ पर आपने पहले वेट किया था। वेट करने के बाद आपके सामने यहाँ पर ये अप्रूव का बटन जो ये यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है। आपने सिंपल नेक्स्ट पे आप क्लिक करेंगे, अप्रूव पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके जो MBTC के टोकन है वो यहाँ पर स्टेक हो जाएंगे। ये टेस्टनेट के टोकन है, एक्चुअल टोकन नहीं है। तो इसी तरीके से आपने पहले वाले को यहाँ पर स्टेक करना है, जो आपको यहाँ पर जो मेंटल के टेस्टनेट टोकन मिल रहे हैं इनको आपने स्टेक करना है। फिर यहाँ पर आपको ये स्टेक का ऑप्शन दिया जाएगा, जस्ट आपने इस स्टेक के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर ऑल डन का ऑप्शन जब आपके सामने आएगा तो यहाँ पर आपका क्वेस्ट जो है वो कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ से फिर से कंफर्मेशन मांग रहे हैं तो फिर से मैं कंफर्मेशन पे क्लिक कर देता हूँ। कंफर्मेशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारी लास्ट जो है यहाँ पर कंफर्मेशन हो रही है, थोड़ा सा आपने इधर वेट कर लेना है। वेट करने के बाद यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि ऑल डन, यहाँ पर आपके जो है यानी मेंटल टेस्टनेट पर आपका पहला क्वेस्ट जो है वो कंप्लीट हो चुका है रीस्टेक का। इसी तरीके से आपने यहाँ पर यह दूसरा वाला कंप्लीट करना है यानी एमबीटीसी का हो चुका है, आपने बैक करना है। एमबीटीसी के बाद आपने एसटीबीटीसी को यहाँ पर कुछ इसी तरीके से रीस्टेक करने हैं। इसको रीस्टेक करने के बाद आपने यहाँ से जो है सिंपल इस मेंटल टेस्टनेट पे क्लिक करना है। मेंटल टेस्टनेट पे क्लिक करने के बाद बीएनबी का आपने कुछ इसी तरीके से रीस्टेक करना है जैसे कि मैंने आपके सामने ये मेंटल का किया है। और इसी तरीके से आपने यहाँ पर कोर टेस्टनेट के जो टोकन है वो इसी तरीके से आपने यहाँ पर रीस्टेक करने जैसे कि मैंने आपके सामने ये मेंटल का रीस्टेक किया है। अच्छा, अब इन तीनों टेस्टनेट के टोकन को रीस्टेक करने के बाद आपके रीस्टेकिंग का जो यहाँ पर क्वेस्ट है वो कंप्लीट हो जाता है। तो फिर से आपने यहाँ से इस ब्राउजर के सेक्शन पे क्लिक करना है। ब्राउजर के सेक्शन पे क्लिक करने के बाद आपने उस पहले वाले लिंक पे आना है जो सबसे पहले यहाँ पर आपने सर्च किया, जो यहाँ पर हमारा मेन लिंक है उस पर आपने आना है। मेन लिंक पे आने के बाद यहाँ पर हमारा तीसरा क्वेस्ट जो है ये कंप्लीट हो चुका है। अब हमने क्वेस्ट नंबर फोर की तरफ बढ़ना है जो कि यहाँ पर आपको मिलता है डेलीगेट का। सिंपली आपने यहाँ से इस डेलीगेट पे क्लिक करना है। डेलीगेट पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपने वेट करना है। वेट करने के बाद आपको सीधा रीडायरेक्ट कर देगा। उसी तरीके से आपने यहाँ पर जिस नेटवर्क के टोकन जो आपको यहाँ पर टेस्ट नेट के मिले उनको आपने यहाँ पर डेलीगेट करना है। जिस तरीके से आपने पहले दोनों यहाँ पर क्वेस्ट कंप्लीट किए हैं वो यहाँ पर एक था स्टेकिंग का और दूसरा फ्यूसेट का, तो उसी तरीके से आप इसको भी कंप्लीट कर सकते हैं। किस तरीके से आप कंप्लीट कर सकते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल आपने यहाँ पर जो है उस टेस्ट नेट को चूज करना है जो आपने पहले चूज किया था। टेस्टनेट को चूज करने के बाद यहाँ पर आपके सामने ये काफ़ी सारे डेलीगेट्स के ऑप्शन दिख रहे हैं, तो इनमें से आपने किसी एक जो है यहाँ पर जो डेलीगेट्स है उनको आपने यहाँ पर चूज करना है। तो फर्स्ट वाले को यहाँ पर फर्ज करो मैं चूज कर लेता हूँ। सिंपली आपने इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पर नीचे जो आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर जैसे कि हमने मेंटल में यहाँ पर जो है एमबीटीसी जो है वो यहाँ पर क्लेम किया था और इसके अलावा यहाँ पर एसटीबीटीसी, तो आपने सिंपल यहाँ से जो इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ये अनस्टेक का ऑप्शन दिख रहा है, तो आपने इस अनस्टेक पे क्लिक करना है। अनस्टेक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ये मैक्सिमम का ऑप्शन दिख रहा है। सिंपली आपने इस मैक्सिमम पे क्लिक करके यहाँ से आपने अनस्टेक पे क्लिक करना है। अनस्टेक पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपने यहाँ पर वेट कर लेना है। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि waiting for confirmation, waiting for confirmation करने के बाद यहाँ से आपने इसको कंफर्म कर लेना है। कंफर्म करने के बाद थोड़ा सा आपने वेट कर लेना है।
वेट करने के बाद यहाँ पर ये कंफर्मेशन हो रही है। जब यहाँ पर ऑल डन का ऑप्शन आ जाएगा तो यहाँ पर आपके टोकन जो आपने पहले स्टेक किए वो यहाँ पर अनस्टेक हो चुके हैं। जैसे कि यहाँ पर हमारे सामने जो है ऑल डन का ऑप्शन आ चुका है। तो इस तरीके से आपने जितने भी टोकन यहाँ पर पहले स्टेक किए, जिस जिस टेस्टनेट के आपने टोकन यहाँ पर स्टेक किए, आपने सारे के सारे कर लेने हैं, तो उसको आपने यहाँ से अनस्टेक करना है। अब इस चीज़ का मतलब ये है कि आपको पूरी तरीके से ये प्रोसेस समझ आए कि किस तरीके से यहाँ पर स्टेक किए जाते हैं, किस तरीके से यहाँ पर डेलीगेट किए जा सकते हैं और किस तरीके से आप उसको जो है वापस यहाँ पर क्लेम कर सकते हैं। तो इन तीनों क्वेस्ट को कंप्लीट करने के बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट ये तीन क्वेस्ट है, तो इनको कंप्लीट करने के बाद अब आपने कुछ इस तरीके से यहाँ पर जैसे कि आपने मेंटल का किया, इसी तरीके से आपने बीएनबी और कोर का यहाँ पर जो है वो अनस्टेक करना है, यानी डेलीगेट के ऑप्शन पे क्लिक करके आपने यहाँ से अनस्टेक करना है, मैक्सिमम पे क्लिक करना है, तो यहाँ पर आपका ये टास्क परफॉर्म हो जाएगा। अच्छा, अब इसको परफॉर्म करने के बाद जो सबसे मुश्किल टास्क थे यहाँ पर वो आपके कंप्लीट हो चुके हैं। अब आपने बैक उस लिंक पे आना है जो सबसे पहले यहाँ पर आपने सर्च किया होता है। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि यह वाला लिंक है, तो सिंपली इस पर मैं बैक आ जाता हूँ। बैक आने के बाद हमारी ये जो यहाँ पर चार जो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट क्वेस्ट है वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं। फिफ्थ क्वेस्ट यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि आपने इनको एक्स पे फॉलो करना है, यानी पेल्स को आपने एक्स पे फॉलो करना है। चट्टा टस चट्टा जो क्वेस्ट यहाँ पर आपको मिलता है वो आपने इसको डिस्कॉर्ड पे यहाँ से ज्वाइन करना है। सिंपली यहाँ से आप इसको ज्वाइन पे क्लिक करेंगे तो डिस्कॉर्ड पे आपको रीडायरेक्ट कर देगा। डिस्कॉर्ड पे रीडायरेक्ट करने के बाद आपने इसको ज्वाइन करना है, तो क्वेस्ट नंबर सिक्स यहाँ पर आपका कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ से आपने एक्सेप्ट इनविटेशन पे क्लिक करना है, तो यहाँ पर आप जो इसको जो है वो फॉलो करेंगे। आप जो है इसको यानी यहाँ पर जो चीज़ है डिस्कॉर्ड, इस पर आप इसको फॉलो कर लेंगे। फॉलो करने के बाद यहाँ पर क्वेस्ट नंबर सेवन आपको मिलता है कि आपने इनको टेलीग्राम मैनी ऐप पे ज्वाइन करना है। टेलीग्राम मैनी ऐप पे ज्वाइन करने के बाद लास्ट स्टेप अब यहाँ पर आती है कि आपने अपने वॉलेट Address को सबमिट करना है सतोशी ऐप के अंदर। तो जिस मेटामास्क से आपने यहाँ पर ये सारे क्वेस्ट और ये सारी चीज़ें कंप्लीट कर लिए जो कि वन बाय वन मैंने आपको सिखा लिए हैं, अब आपने सिंपल इस वॉलेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। वॉलेट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपने अपने इस Address को कॉपी कर लेना है। Address को कॉपी करने के बाद आपने सिंपल सतोशी ऐप के अंदर आना है। सतोशी ऐप के अंदर आने के बाद इस Address को यहाँ पर आपने जो है वाइट लिस्ट के लिए यहाँ पर पेस्ट कर देना है। तो मैं सतोशी ऐप पर आ चुका हूँ। सतोशी ऐप पर आने के बाद यहाँ पर आपको व्यू डिटेल का ऑप्शन मिलता है। सिंपली आपने इस व्यू डिटेल पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको गेट वाइट लिस्ट का ऑप्शन मिलता है, जस्ट आपने इस पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपने उस Address को पेस्ट करना है जिससे आपने यहाँ पर ये सारे टास्क परफॉर्म किए। तो सिंपल आपने उस वॉलेट Address को यहाँ पर पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद यहाँ से आपने इस कंफर्म के बटन पे क्लिक करना है। कंफर्म के बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि वॉलेट Address हमारा सक्सेसफुली यहाँ पर सेव्ड हो चुका है। सेव्ड होने के बाद जैसे यहाँ पर तीस तीस नवंबर यहाँ पर लास्ट डेट है, तीस नवंबर के बाद दो दिन बाद जो यहाँ पर माइनिंग स्टार्ट होगी तकरीबन तेरह चौदह डेज की माइनिंग और उसके बाद यहाँ पर आपको एयर ड्रॉप दिए जाएंगे। तो ये था प्रोसेस, इस प्रोसेस को आपने लाजमी कंप्लीट करना है। अदरवाइज अगर यहाँ पर आप किसी और मेटामास्क का वॉलेट Address डालेंगे जिससे आपने यहाँ पर एक्टिविटीज़ नहीं किए या आपने अपने मेटामास्क से एक्टिविटीज़ नहीं किए, उस लिंक को आप यहाँ पर डालेंगे यानी वॉलेट Address को डालेंगे तो फिर आपको एयर ड्रॉप नहीं मिलेंगे। इसलिए आपने इन सारे के सारे क्वेस्ट को कंप्लीट करना है। पूरा का पूरा तरीका मैंने आपको सिखाया। अगर आपको कोई स्टेप समझ नहीं आया या जहां पर आपको किसी किस्म में किसी किस्म की प्रॉब्लम का सामना करना पड़े तो सिंपल आप उस प्रॉब्लम को कमेंट कर सकते हैं। मैं ज़रूर एक वीडियो लेकर आऊँगा कि किस तरीके से आपने उस चीज़ को जो है फिक्स करना है। अब तक के लिए इतना है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड अल्लाह हाफिज़।